Yes, hello everyone, Hitesh here. Today we're gonna talk about the movie Hellboy. Well, इस कहानी को शुरू करने से पहले मैं आपसे दो इंपॉर्टेंट बातें कहना चाहता हूँ। पहली तो ये कि मेरे Web Series Explainers वाले चैनल पर अब मैं एक न्यू सीरीज स्टार्ट करने वाला हूँ जिसका नाम है Superman and the Lois Lane. और मैं चाहता हूँ कि जैसा प्यार आप मुझे मेरे मेन चैनल Hitesh Nagar पर देते हैं वैसा ही प्यार और साथ ही वैसे ही लाइक्स एंड comment मेरे दूसरे चैनल पर भी दें। और दूसरी और मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, अगर आप लोगों को comment सेक्शन में कोई जना स्पैम करता हुआ दिखे तो प्लीज उसे रिपोर्ट करें, क्योंकि कुछ बच्चे अनजाने में एक ही मूवी की रिक्वेस्ट को 10-10 20-20 बार कर देते हैं, जिससे कि मेन चैनल पर इफेक्ट पड़ता है और साथ ही वो चैनल टेररिज्म एक्टिविटी में भी काउंट होता है। इसलिए मेरी पूरी यूट्यूब फैमिली से यही रिक्वेस्ट है कि आपको अगर कोई भी जना एक ही comment को 10-10 20-20 बार करता हुआ मिले तो उसे रिपोर्ट जरूर करें। और साथ ही अगर किसी को किसी मूवी रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो उसका भी सोल्यूशन वहीं पर दे दें, क्योंकि अब चैनल 6 हो चुके हैं और सभी कमेंट्स का रिप्लाई करना फिजिकली पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो बस इन्हीं दो चीजों का ध्यान रखिएगा और बाकी आपकी डिमांड को तो मैं हर बार पूरा करता ही रहता हूँ, बस कभी मेरी भी डिमांड को पूरा कर दीजिए। So now without wasting time चलिए आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ, जिसकी शुरुआत होती है स्कॉटलैंड से और ईयर दिखाया जाता है 1944। ये वो समय होता है जिस वक्त सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रही होती है जर्मन्स और यूनाइटेड स्टेट्स के बीच में। मगर हिटलर जो कि जर्मनी का कमांडर होता है वो कैसे भी करके यूनाइटेड स्टेट्स से जीतना चाहता था। यहाँ पर हम एक शख्स को और देख पाते हैं जिसका नाम ग्रिगोरी होता है, जो कि हिटलर के लिए ही काम करता था। यहाँ पर हम ग्रिगोरी के दो साथियों को भी देख पाते हैं। ये लोग मिलकर एक बहुत ही बड़ा एक्सपेरिमेंट करने जा रहे होते हैं, जिनके लिए इन्होंने करीब 5 सालों तक मेहनत करी होती है। ये एक ऐसा एक्सपेरिमेंट था जो कि अगर ठीक तरीके से हो जाए तो ये दूसरी दुनिया के दरवाजों को खोल सकता था। और ऐसा करने के पीछे इन लोगों का मकसद ये था कि हिटलर को एक ऐसी आर्मी मिले जो कि किसी के भी खिलाफ खड़ी हो तो सामने वाला उन्हें देखकर ही जंग हार जाए। और अब इसीलिए अपने मिशन को कामयाब करने के लिए ये अपने प्रोसेस को स्टार्ट कर देते हैं। जैसे ही ये मशीन स्टार्ट होती है ये काफी इलेक्ट्रिसिटी का यूज करती है और देखते ही देखते एक ब्लैक होल जैसी आकृति क्रिएट हो जाती है जो कि दिखने में दूसरी दुनिया का रास्ता दिख रहा होता है। लेकिन तभी वहां पर चुपके से अमेरिकन आर्मी पहुंच चुकी होती है और वो उनके एक्सपेरिमेंट को खराब करने के लिए वहां पर ग्रेनेड का ब्लास्ट कर देते हैं। और अब इन दोनों ही टीम्स के बीच में अगेन फाइटिंग होना स्टार्ट हो जाती है। लेकिन इन लोगों की चल रही लड़ाई के बीच में इस वक्त भी वो पोर्टल ओपन होता है और तभी एक अमेरिकन उसके अंदर एक ग्रेनेड फेंक कर मार देता है और जैसे ही वो ग्रेनेड ब्लास्ट होता है तभी वो दरवाजा बंद होने लगता है। मगर उस ब्लैक होल के आसपास इतना ग्रेविटेशनल फोर्स था कि वो हर चीज को अपनी ओर खींच रहा था, जिसके अंदर ग्रिगोरी भी अपने आप को रोक नहीं पाता और वो उसके अंदर खिंचा चला जाता है। ये हादसा देखकर ग्रिगोरी के दोनों दोस्त भी वहां से भाग जाते हैं। यहाँ पर हम अमेरिकन आर्मी के साथ साथ एक प्रोफेसर को भी देख पाते हैं। इन्हें हिस्टोरिकल और जियोलॉजिकल चीजों की काफी अच्छी नॉलेज थी। यहाँ पर कमांडर प्रोफेसर को कहते हैं कि दूसरी दुनिया का दरवाजा काफी देर तक खुला रहा था, क्या ऐसा होना हमारी दुनिया के लिए एक ठीक बात है या नहीं, या फिर कोई आफत आ सकती है। लेकिन तभी उन्हें अपने पीछे कोई हलचल होती नजर आती है। तभी एक सोल्जर पीछे मुड़कर देखता है तो कोई दीवार पर एक बंदर जैसा रेड कलर का क्रीचर भाग रहा होता है, जिसका हाथ अपने शरीर से काफी ज्यादा बड़ा था। प्रोफेसर ये बात देखकर काफी हैरान था और वो ये बात समझ चुके थे कि ये क्रीचर हमारी इस दुनिया का नहीं है, इसीलिए वो उसे चॉकलेट का लालच देकर अपने पास बुला लेते हैं, जहां पर अब आर्मी के साथ एक फोटो क्लिक होती है और ये सभी इसे नाम देते हैं हेलबॉय। जिसके बाद कहानी आगे बढ़ती है साठ साल आगे। यहाँ पर हम ग्रिगोरी के उन्हें दोनों दोस्तों को देख पाते हैं जो कि उस वक्त साठ साल पहले भाग चुके थे। ये एक सीक्रेट प्लेस पर आए होते हैं और इनके साथ में एक शख्स और होता है। ये एक ऐसा प्लेस होता है जहां पर सर्कल नुमा आकृति बनी होती है और तभी ये दोनों मिलकर उस शख्स को जान से मार देते हैं। उसका काफी खून बहने लगता है और वह खून जाकर उसी सर्कल के बीच में इकट्ठा हो जाता है। और अब देखते ही देखते उस खून की मदद से ग्रिगोरी, जो कि दूसरी दुनिया में कैद हो चुका था, वो वापस से इस दुनिया में आ जाता है। यहाँ पर सीन शिफ्ट होता है प्रोफेसर पर, जो कि इस वक्त काफी ज्यादा बूढ़े हो चुके होते हैं, साथ ही ये बीमार भी रहने लगे थे। फिजिकल एनालिसिस के बाद में डॉक्टर्स कहते हैं कि आपके पास में सिर्फ दो महीने हैं, जिसके बाद में आपकी डेथ हो जाएगी। इतनी खराब हालत होने की वजह से डॉक्टर्स चाहते थे कि प्रोफेसर उनके साथ यहीं हॉस्पिटल में रहे, लेकिन प्रोफेसर को काफी सारे काम करने थे, इसीलिए वो यहाँ पर नहीं रुकते और अपने घर वापस लौट जाते हैं। यहाँ पर हम इस कहानी के एक और लीड कैरेक्टर को देख पाते हैं जिसका नाम होता है जॉन। ये भी एक खोज करता ही होता है और प्रोफेसर की काफी दिनों से इस पर नजर होती है, इसीलिए वो इसे अपने research सेंटर पर बुला लेते हैं। यहाँ प्रोफेसर जॉन को सबसे पहले एक ऑरेकल से मिलवाते हैं। ऑरेकल का मतलब होता है वह व्यक्ति जो कि किताबें पढ़ता है और साथ ही उसके पास भविष्य देखने की एक ताकत भी होती है। अगर आपने मेरी मैट्रिक्स सीरीज देखी होगी तो उसमें भी एक कैरेक्टर थी जिसका नाम था ओरेकल, और वो भी हर वक्त नियो को जरूरत पड़ने पर फ्यूचर की बातें बताया करती थी। सेम ही ऐसी कुछ पावर्स इस ओरेकल के पास में भी होती है। प्रोफेसर जॉन को बताते हैं कि ये एक दिन हमें एक बेसमेंट में मिला था, इसकी ताकतें काफी कमाल की है, ये एक ही बार में करीब चार से ज्यादा बुक्स पढ़ सकता है। जिसके बाद में ये दोनों वहां से आगे बढ़ते हैं। यहाँ प्रोफेसर जॉन को एक एजेंट के साथ आगे एक तिजोरी में जाने के लिए कहते हैं और पर्सनली कहूँ तो ये तिजोरी मुझे काफी हद तक गॉटर मालम जैसी लग रही थी, जो कि आर्मी ऑफ द थीव्स की फोर्थ तिजोरी थी। Well, jokes apart, coming back to the main story, जहाँ इन दोनों की ही मुलाकात हेलबॉय से होती है। ये मस्त अपने डंबल शंबल उठाकर बॉडी बिल्डिंग कर रहा होता है। देखा जाए तो अब हेलबॉय करीब साठ साल का होता है, मगर फिर भी उसकी फिजिक एक बॉडी बिल्डर से कम नहीं होती है। यहाँ हेलबॉय अपने एजेंट से पूछता है कि आखिर ये लड़का कौन है, तो वो बताता है कि ये जॉन है और ये भी प्रोफेसर की तरह ही एक खोज करता है, ये तुम्हारी आगे आने वाले फ्यूचर प्रोजेक्ट्स में मदद करेगा। जिसके रिप्लाई में हेलबॉय कहता है कि मैं सिर्फ अकेला ही काम करता हूँ, मुझे इस लड़की की जरूरत नहीं है। यहाँ पर जॉन वही चॉकलेट्स लेकर आया था जो कि प्रोफेसर हर वक्त हेलबॉय को दिया करते थे, जिसे देखकर हेलबॉय समझ जाता है और अपने एजेंट को पूछता है कि क्या फादर आ चुके हैं, तो रिप्लाई में एजेंट कहता है कि हाँ, फादर इस वक्त यही है। लेकिन तभी वहां पर सिक्योरिटी अलार्म बजने लगता है, जिसे सुनकर अब हर कोई अपनी प्रिपरेशन करने लगता है और ये लोग अब उस जगह पर पहुंचते हैं जहां पर एक हादसा हुआ होता है। देखा जाए तो इनका research सेंटर पूरे शहर पर नजर रखता था और जहां कहीं भी इन्हें कोई एक ऐसी इलीगल एक्टिविटी दिखाई पड़ती थी जो कि दूसरी दुनिया या फिर किसी और जहान से रिलेटेड होती, तो ये लोग research के लिए वहां पर पहुंच जाया करते थे। इस बार ये जगह थी एक म्यूजियम और यहाँ एक क्रीचर के आने पर वहां के सिक्योरिटी सिस्टम ने उसे रोकने की कोशिश करी, मगर उस क्रीचर ने बाकी सभी पुलिस वालों और गार्ड्स को मार दिया। और यही रीजन था कि Hellboy और उनकी टीम को यहाँ पर बुलाया गया था। यहाँ Hellboy अपनी पूरी टीम के साथ आया होता है जिसमें ओरेकल भी शामिल होता है। तभी ओरेकल अपनी पावर्स का यूज करके बताता है कि वो क्रीचर इस वक्त भी म्यूजियम के अंदर ही है, जहां Hellboy बाकी लोगों को कहता है कि तुम लोग यहीं पर वेट करो, मैं अंदर जाकर आता हूँ। यहाँ पर हम एक प्रीडेटर को देख पाते हैं जो कि दिखने में काफी हद तक एक छिपकली, मकड़े और सुअर के जैसा लग रहा होता है। अब तीनों को मिला लो वैसा कुछ दिख रहा होता है। और अब इन दोनों के बीच में फाइट शुरू होने ही वाली थी, लेकिन तभी Hellboy उसे एक शूट करता है और वो क्रीचर वहीं पर मर जाता है। वापस आने पर ओरेकल Hellboy से कहता है कि मैंने इस क्रीचर के बारे में पढ़ा है, इस क्रीचर में ऐसी पावर्स हैं कि ये मरने के बाद में दोबारा जिंदा हो जाता है। और दिक्कत वाली बात यह है कि ये जब भी मरता है इसके दो रूप हो जाते हैं, यानी कि हर बार मौत के बाद ही डबल हो जाता है। इतने में ही वहां पर पीछे से वो क्रीचर आकर Hellboy पर अगेन अटैक कर देता है और फिर इन दोनों के ही बीच में एक तगड़ी फाइट हमें दिखाई जाती है। वो क्रीचर हर जगह फुदक फुदक के उसको नुकसान पहुंचा रहा होता है, लेकिन तभी फाइनली Hellboy उसके सर पर शूट करता है और उसकी खोपड़ी उड़ा देता है, क्योंकि अगर दिमाग ही नहीं रहेगा तो वो दूसरा रूप कैसे ले पाएगा। या दूसरी तरफ ओरेकल अपनी research जारी रखता है, जहां पर उसे ये पता चलता है कि यहाँ ग्रिगोरी और उसके दोनों साथी आए थे और इन लोगों की प्लानिंग है इस धरती पर गॉड्स ऑफ ईवल को लेकर आना, और जिस क्रीचर को Hellboy ने अभी जान से मारा था उसे इन तीनों ने ही आजाद करवाया था। इन बातों को सुनने के बाद प्रोफेसर काफी ज्यादा उदास हो जाते हैं। ओरेकल हर बातों को ऑब्जर्व करता था, तो अपने प्रोफेसर को देखकर वो उनके पास पहुंचकर उनके हालात को जानने की कोशिश करता है और तब उसे पता चलता है कि अब प्रोफेसर के पास में ज्यादा दिन नहीं है। या दूसरी ओर सीन शिफ्ट होता है Hellboy पर, जो कि एक असाइलम में पहुंचता है। वहां पर इसकी मुलाकात एक लड़की से होती है जिसका नाम लिज होता है। लिज में ये पावर थी कि वो ऑटोमेटिकली खुद के अंदर से ही आग पैदा कर सकती थी, लेकिन प्रॉब्लम वाली बात ये थी कि लिज को इस पावर का कंट्रोल नहीं था, यानी कि जब वो चाहे तब उसका यूज नहीं कर सकती थी। इसीलिए कई बार ऐसा हुआ था कि लिज ने अपनों को ही नुकसान पहुंचा दिया था और यही रीजन था कि उसे इस मेंटल असाइलम में रखा गया था। यह Hellboy कहता है कि क्यों ना तुम मेरे साथ चलो, हमें तुम्हारे जैसे लोगों की जरूरत है। जवाब में लिज कहती है कि वैसे तो मैं इस असाइलम में रहना नहीं चाहती, लेकिन आम जनता की भलाई के लिए मेरा यहाँ पर रहना ही ठीक है, क्योंकि अगर मैं बेकाबू हो गई और अगर ये आग फैल गई तो आसपास के मासूम लोग मारे जाएंगे, इसलिए मेरा यहाँ पर रहना ही सही रहेगा। इनकी ये बातें चली रही थी और तभी वहां पर प्रोफेसर और साथ ही जॉन पहुंच जाते हैं, जो कि Hellboy को अपने साथ ले जाते हैं। यहाँ पर लैब में जब Hellboy को चेक किया जाता है तो पता चलता है कि उस क्रीचर के साथ फाइटिंग करते वक्त Hellboy के हाथ पर एक निशान बन गया था उस घाव को चेक करने के बाद में ओरेकल ये बताता है कि इस घाव के अंदर उस क्रीचर का एक एग है। वो जब किसी को भी डंक मारता है तो अपना एक अंडा उसके अंदर छोड़ देता है। इन क्रीचर्स की कुछ कमजोरियां भी है, जैसे कि लाइट और गर्मी, और अगर उस क्रीचर को अंडे देने ही है तो वो ऐसी कोई जगह चुनेगा जहां पर नमी और ठंडक होती होगी। इस बात से Hellboy को क्लिक होता है कि मैंने उसे नीचे टनल में मारा था और वहां पर ठंड भी होती है और नमी भी होती है, उसके नीचे एक अंडरग्राउंड सीवर भी है, तो हो सकता है कि वो क्रीचर अपनी बाकी पूरी टीम के साथ में उन्हीं सीवर्स के नीचे हो। जिस पर प्रोफेसर कहते हैं कि क्यों ना कल तुम अपनी पूरी टीम के साथ वहां पर जाकर उस जगह का मुआयना करो और वहां पर तुम्हें जितने भी एग्स मिले उन सभी को डिस्ट्रॉय कर दो। जहां पर सीन शिफ्ट होता है नेक्स्ट डे और हम देख पाते हैं Hellboy और उसकी टीम को। ये लोग इस वक्त टनल के नीचे मौजूद सीवर में आ चुके होते हैं और यहाँ पर ये सभी उन अंडों की तलाश करने लगते हैं जो कि हो सकता है कि उस क्रीचर ने भारी मात्रा में दिए हों, लेकिन ऊपरी सतह पर कुछ ना मिलने की वजह से ओरेकल नीचे पानी में कूद जाता है, जहां पर उसे उस क्रीचर के काफी सारे अंडे दिखाई पड़ते हैं। उन्हीं में से एक अंडे को ओरेकल अपनी एक ट्यूब में डाल लेता है, लेकिन तभी वहां पर पीछे से वो क्रीचर पहुंच जाता है और ओरेकल पे अटैक करके उसे मारने की कोशिश करता है। उन दोनों के ही बीच हाथापाई होती है, लेकिन ओरेकल कैसे तैसे करके अपने आप की जान बचाकर बाहर आ जाता है। पर तभी एक क्रीचर बाहर आ जाता है और बाहर आते के साथ ही वहां पर मौजूद कुछ एजेंट्स को मार देता है। ये देखकर तो Hellboy को गुस्सा आ जाता है और फिर वो उसको धोना स्टार्ट करता है। यहाँ पर अगेन लड़ते लड़ते वो रेलवे स्टेशन तक पहुंच जाते हैं। इनकी बहुत भयंकर फाइट होती है। वहीं दूसरी ओर हम प्रोफेसर के एजेंट को देख पाते हैं और यहाँ पर उससे लड़ने के लिए ग्रिगोरी का साथी आया होता है। इसके हाथ में तलवार जैसे नुकीले औजार होते हैं और इसकी बॉडी इतनी ताकतवर थी कि उस पर गोलियों का भी असर नहीं हो रहा था। फिर तो वो उस एजेंट को भी जान से मार देता है। जब तक यहाँ पर Hellboy पहुंचता है तब तक ये शख्स अपने शरीर से अपनी चाबी को घुमाकर मरने की एक्टिंग करता है और Hellboy को भी लगता है कि शायद उसने अपनी जान ले ली है। यहाँ पर हम उसी research सेंटर को देख पाते हैं जहाँ पर प्रोफेसर रहा करते थे और वह इस वक्त लिज को भी अपने साथ ले आते हैं क्योंकि वो जानते थे कि हमें लिज की फ्यूचर में जरूरत पड़ने वाली है। यहाँ पर Hellboy भी पहुंच चुका होता है और वो लिज को देखकर काफी खुश होता है क्योंकि वो कहीं ना कहीं अंदर ही अंदर लिज को लाइक किया करता था। यहाँ प्रोफेसर नाइफर की बॉडी को चेक कर रहे होते हैं, जिसे चेक करने पर पता चलता है कि नाइफर की बॉडी में तो बिल्कुल भी खून है ही नहीं और तभी वो उसके सीने से एक चाबी निकालते हैं, जिससे ये बात तो श्योर हो चुकी थी कि वो कोई इंसान नहीं है, वो कोई दूसरी दुनिया से जुड़ा एक ऐसा क्रीचर है जिसे कि इंसानी गोलियों से मारना तो नामुमकिन था। ये बात बताने के लिए प्रोफेसर अपनी टीम के पास आते हैं। मीनवाइल हम नाइफर को देख पाते हैं जो कि अपनी बेहोशी की हालत से जाग चुका होता है और सबसे पहले तो वो अपनी ड्रेस को कंप्लीट करता है, पूरा कॉस्ट्यूम पहनता है, सारे हथियार लेता है और नीचे पहुंचकर प्रोफेसर के पास आता है। इस वक्त प्रोफेसर अकेले होते हैं। यहाँ पर धीरे धीरे नाइफर नीचे उतरने लगता है तो प्रोफेसर उससे कहते हैं कि तुम एक कठपुतली हो, मगर तुम्हारा बॉस जो कि तुम्हें चलाता है वो कहाँ पर है, क्या वो मुझसे मिलने के लिए नहीं आया? लेकिन तभी हम वहां पर ग्रिगोरी को भी बैठा देख पाते हैं और यही नाइफर का बॉस होता है। यहाँ ग्रिगोरी प्रोफेसर को कहता है कि अच्छा हुआ जो आपने उस Hellboy को बचाकर साठ सालों तक पाला और आज उसी की वजह से ही तो हम यहाँ तक पहुंचे। चलो मैं आपको भविष्य की कुछ झलक दिखाता हूँ, जहाँ ग्रिगोरी उसके सर पर हाथ रखकर उसे फ्यूचर के कुछ विजन्स दिखाने लगता है, जिसमें प्रोफेसर देख पाते हैं कि इस वक्त हेलबॉय के दोनों सींग काफी ज्यादा बड़े हो चुके हैं और सर पर एक ताज आ चुका है, यानी कि हेल का ताज, और चारों तरफ पूरी दुनिया जल रही है। हर सिटी, हर बिल्डिंग पूरी तरीके से आग में घिर चुकी है, जिसके बाद में नाइफर प्रोफेसर की जान ले लेता है। कुछ देर बाद में जब हेलबॉय प्रोफेसर से मिलने के लिए आता है तो वो तो वहां पर प्रोफेसर की लाश पाता है। हेलबॉय का प्रोफेसर के अलावा इस पूरी दुनिया में कोई नहीं था। वेल, ये सीन मुझे काफी हद तक ब्लेड और विस्लर से रिलेटेड लगता है, क्योंकि ब्लेड का भी इस दुनिया में विस्लर के अलावा कोई नहीं था और लास्ट मूवी में विस्लर भी इसी तरीके से मारे गए थे। यहाँ पर इस वक्त सारे एजेंट्स आ चुके होते हैं और प्रोफेसर को हेलबॉय की गोद में पड़ा देख रहे होते हैं। तभी वहां पर हेलबॉय को एक नोट मिलता है जिसमें एक लोकेशन लिखी होती है। इसे पढ़कर तो हेलबॉय सीधा अपनी टीम के साथ में उसी लोकेशन तक पहुंच जाता है, मगर इनके साथ में इस वक्त ओरेकल नहीं होता है क्योंकि पिछली फाइट्स की वजह से वो अब काफी ज्यादा बीमार हो चुका था। यहाँ पहुंचने पर हेलबॉय को एक अबेंडेंड बंगलो दिखाई पड़ता है। ये सभी उसके अंदर चले जाते हैं। यहाँ पर हेलबॉय की मुलाकात नाइफर से होती है। हेलबॉय उसके हाथों में उन तलवारों को देखकर समझ गया था कि इसी की तलवार से ही मेरे पिता की हत्या हुई थी, और फिर तो उसके साथ में वो फाइट करना स्टार्ट कर देता है। हेलबॉय उसके मुंह पर मुक्के ही मुक्के मारकर उसकी जान ले लेता है। यहाँ आगे जाने पर हेलबॉय को उसी क्रीचर का घर भी मिल जाता है जहाँ पर उसने काफी सारे अंडे दिए होते हैं और अब तो इनकी तादाद भी बहुत ज्यादा बढ़ चुकी होती है। यहाँ हेलबॉय के पहुंचने पर ये सारे एक्टिव हो जाते हैं और एक एक करके सभी हेलबॉय से लड़ने लगते हैं, मगर हेलबॉय उनका सामना काफी दिलेरी से करता है। वैसे उन्हें हराना आसान नहीं था, लेकिन हेलबॉय अपने मोटे मुक्के की मदद से उन सभी को धूल चटा रहा होता है। वो एक को मारता तो दूसरा आता, वो दूसरे को मारता तो तीसरा आता, ऐसे करते करते वहां पर उन क्रीचर्स की तादाद तो बढ़ती ही जा रही थी। यहाँ पर लिज ये सब कुछ अपने सामने देखकर गुस्सा हो जाती है, मगर उसके अंदर उसकी ये आग उगल नहीं रही थी, तो वो जॉन को कहती है कि मुझे चांटे मारो ताकि मुझे और ज्यादा गुस्सा आए। लिज उसे कहती है कि जितना हो सके यहाँ से दूर भाग जाओ। जहाँ एक तरफ तो जॉन काफी दूर भाग रहा होता है, वहीं पर अब लिज की आग बहुत ज्यादा बढ़ चुकी थी, उसकी ब्लू फ्लेम्स बहुत ऊपर ऊपर तक आ रही थी। और फिर लिज अपनी फुल पोटेंशियल को यूज करते हुए अपनी आग को इस कदर फैलाती है कि वहां मौजूद सारे क्रीचर्स जान से मर जाते हैं, इंक्लूडिंग their eggs. यहाँ पर हम देख पाते हैं कि हेलबॉय को जब होश आता है तो उसे बड़ी बड़ी बेड़ियों में जकड़ लिया गया होता है, जहां उसके सामने ग्रिगोरी होता है और वो दूसरी दुनिया का रास्ता खोलने के लिए एक किताब को पढ़ रहा होता है। वहीं पर एक स्टोन टेबल पर लिज भी लेटी हुई होती है और साथ ही जॉन को दोनों हाथ बांधकर एक चट्टान के पीछे रख दिया गया था। वहीं पर हम एक बहुत बड़े पत्थर को देख पाते हैं जिसके अंदर दो बड़े बड़े होल्स होते हैं। बेसिकली ये दूसरी दुनिया का दरवाजा खोलने वाला लॉक था और हेलबॉय के हाथ इसकी चाबी। दरअसल आज रात ग्रहण लगने वाला था और इसी रात ही दूसरी दुनिया का दरवाजा खोला जा सकता था। यहाँ ग्रिगोरी हेलबॉय के पास आता है और उससे कहता है कि क्या तुम्हें पता है कि तुम्हारा हाथ इतना बड़ा क्यों है? ये लोगों से लड़ने के लिए तुम्हारी प्रोटेक्शन का कोई हथियार नहीं, बल्कि दूसरी दुनिया के ताले को खोलने वाली चाबी है और अब तुम्हें वो ताला हमारे लिए खोलना होगा और अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो लिज जान से मारी जाएगी। मगर हेलबॉय साफ इनकार कर देता है। रिप्लाई में ग्रिगोरी कहता है कि क्या तुम लिज की सोल के बदले भी ऐसा नहीं करोगे?
और अब वो धीरे धीरे करके लिज की सोल को चूसने लगता है। ये सब हेलबॉय अपनी आंखों से देख रहा होता है। ग्रिगोरी उससे कहता है कि अगर तुम इस वक्त भी लिज को बचाना चाहते हो तो उस ताले को खोल दो। यहाँ पर हेलबॉय काफी कोशिश करता है कि वो जिन बेड़ियों में बंधा है उन्हें तोड़ दे, मगर काफी दम लगाने के बावजूद भी वो उन्हें तोड़ नहीं पा रहा था। जहाँ पर ग्रिगोरी कहता है कि तुम्हारा असली नाम हेलबॉय नहीं, तुम्हारा असली नाम इन बेड़ियों पर लिखा है। जैसे ही तुम उस नाम को पढ़ोगे ये बेड़ियां खुद ब खुद खुल जाएगी। और जैसे ही हेलबॉय उस नाम को पढ़ता है तभी उसकी वो बेड़ियां टूट जाती है और उसके दोनों सींग काफी ज्यादा बड़े हो जाते हैं और साथ ही उसके सर पर एक जलता ताज भी आ चुका होता है। यहाँ हेलबॉय उस पत्थर के पास जाता है जो कि दूसरी दुनिया का रास्ता था। इस वक्त आधी रात हो चली थी और ग्रहण भी स्टार्ट हो चुका था। यहाँ हेलबॉय अपना राइट हैंड उसी पत्थर के होल में डालता है और उसे घुमाता है। तभी उस बड़े से पत्थर के अंदर दरार आ जाती है। काफी तेज रोशनी निकलती है जो कि सीधा चांद तक जाती है और इसी के साथ दूसरी दुनिया का दरवाजा खुल जाता है। ग्रिगोरी चाहता था कि वहां से गॉड ऑफ इविल इस धरती पर आ पहुंचे और अब देखते ही देखते गॉड ऑफ इविल इस धरती पर आने लगता है। लेकिन ऐसा करने के लिए हेलबॉय को अपने दूसरे हाथ को भी उस दीवार के होल में डालना था। वो ऐसा करने ही वाला था, लेकिन तभी पीछे से जॉन उसे रोकता है और बोलता है कि क्या तुम जानते हो कि सचमुच में तुम कौन हो? तुम हो इंसानों के रक्षक। आखिर क्या सिखाया था तुम्हें तुम्हारे फादर ने, याद करो। और तभी जॉन उसके फादर का पैंडल उसकी तरफ फेंकता है और जैसे ही हेलबॉय उसे कैच करता है तभी उसके हाथ में क्रॉस का सिंबल बन जाता है। उसे अपने अंदर छुपी अच्छाई के बारे में पता चलता है, जिसके बाद तो हेलबॉय अपनी पूरी ताकत से अपने सर पर उगे दोनों बड़े सींगों को तोड़ देता है। ऐसा करने पर ऊपर के रास्ते बंद हो जाते हैं। साथ ही हेलबॉय उन सींगों को ग्रिगोरी के शरीर में डालकर उसकी जान ले लेता है, जिसके बाद वो सीधा लिज के पास पहुंचता है और वहां से उसे उठाकर जाने ही लगता है। मगर तभी पीछे से ग्रिगोरी खड़ा हो जाता है और कहता है देखो तुमने क्या कर दिया, अब इसका अंजाम तो तुम्हें भुगतना ही होगा। इन साठ सालों में ग्रिगोरी दूसरी दुनिया में पहुंचकर जिंदा इसीलिए रह पाया था क्योंकि उसके शरीर में एक एंशिएंट एलियन ने जगह ले ली थी। और जैसे ही ग्रिगोरी अब अपना दम तोड़ देता है तो वो एंशिएंट एलियन उसके शरीर से बाहर आ जाता है, जिसका साइज धीरे धीरे बढ़ता जाता है। सबसे पहले तो एंशिएंट एलियन ग्रिगोरी की साथी को ही जान से मार देता है और फिर बारी आती है हेलबॉय की। वो उसे रोकने की कोशिश करता है लेकिन साइज में इतना बड़ा होने की वजह से एंशिएंट एलियन उस पर हावी होता जाता है। लेकिन तभी हेलबॉय को बॉम्ब ग्रेनेड का एक पूरा बेल्ट मिल जाता है। वो उसे हाथ में लेता लेकिन तब तक एंशिएंट एलियन ने उसे पकड़ लिया होता है। मगर हेलबॉय भी अपने आप को उसके मुंह में जाने देता है। क्यों? क्योंकि उसके हाथ में वो बेल्ट आ चुका होता है और अब वो उसके सारे पिंस को निकाल देता है, जिसके बाद तो उस एंशिएंट एलियन के पेट में वो सारे के सारे बॉम्ब ग्रेनेड्स फटने लगते हैं और अब तो उसके टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं और साथ ही हेलबॉय भी उसके पेट से बाहर आ जाता है। जिसके बाद में सबसे पहले तो हेलबॉय लिज को जाकर देखता है। हालांकि इस वक्त पे लिज बेहोश होती है, जहां पर हेलबॉय उसे कहता है कि तुम मेरी थी और मेरी ही रहोगी। और तभी ये लाइन सुनकर लिज को होश आ जाता है और वो उसके गले लग जाती है। और इसी के साथ इस मूवी की हैप्पी एंडिंग होती है और ये मूवी यहीं पर खत्म होती है। सो गाइज, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज मुझे लाइक और comment करके जरूर बताइएगा। और अगर पहली बार इस चैनल पर आए हो तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इसके बाद में मैं इसका नेक्स्ट पार्ट जल्दी अपने चैनल पर लेकर आऊंगा। सो तब तक के लिए keep watching and stay safe and thank you so much guys for watching this video.
मिलते हैं अगले वीडियो में।